विद्यार्थियों नमस्कार। आज हम पढ़ेंगे मुगल कालीन इतिहास को जानने के लिए कुछ विदेशी यात्रियों के वृत्तांतों के बारे में। एक अन्य वीडियो में आपने साहित्यिक स्रोतों के बारे में पढ़ा। आज हम इन विदेशी यात्रियों के यात्रा वृत्तांतों से मुगल कालीन इतिहास को जानने के विभिन्न घटनाओं को पढ़ेंगे। इस क्रम में हम पहला विदेशी यात्री लेते हैं, राल्फ फिच। राल्फ फिच मुगल काल में आने वाला पहला विदेशी यात्री था, जो ब्रिटिश था। यह 1590 ईस्वी में अकबर के समय भारत आया था। उसने अपने यात्रा वृत्तांत पर एक पुस्तक लिखी, जिसे इंग्लैंड्स पायोनियर टू इंडिया कहा जाता है। इसमें अकबर के शासन का वर्णन है। विलियम हॉकिंस। विलियम हॉकिंस भी ब्रिटिश यात्री था, जो 1608 ईस्वी में जहांगीर के समय भारत आया था। इसमें उसने जहांगीर के शासनकाल की कुछ घटनाओं का वर्णन किया है। जहांगीर द्वारा विलियम हॉकिंस को 400 की मनसब प्रदान की गई। हॉकिंस का उद्देश्य भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी के लिए व्यापारिक बस्तियाँ स्थापित करने हेतु अनुमति लेना था। हॉकिंस दुभाषिया था। इसने जहांगीर से फारसी में बातचीत की थी। Sir Thomas Roe. Sir Thomas Roe भी ब्रिटिश यात्री था, जो ब्रिटिश सम्राट जेम्स प्रथम के राजदूत के रूप में 1615 में जहांगीर के समय भारत आया। वह ईस्ट इंडिया कंपनी के लिए व्यापारिक सुविधाएँ प्राप्त करने में सफल रहा, जिसमें विलियम हॉकिंस असफल रहा था। विलियम फिच। विलियम फिच 1620 के लगभग जहांगीर के समय भारत आने वाला ब्रिटिश यात्री था। जहांगीर कालीन जो एक घटना थी अनारकली की, विलियम फिच ने उसका वर्णन किया है। पेलसार्ड। पेलसार्ड डच यात्री था जो जहांगीर के समय 1620 ईस्वी में भारत आया और 1627 तक यहाँ रहा। इसने अपने यात्रा वृत्तांत में डच भाषा का इस्तेमाल किया है। इसमें जहांगीर के शासनकाल का वर्णन है। पेलसर्ट ने भारत में बनने वाली खिचड़ी व दलिया का भी वर्णन किया है। इसने नील की खेती का भी वर्णन किया है। मैनरिक, यह पुर्तगाली यात्री था और इसने शाहजहां के समय की घटनाओं का वर्णन किया है। पीटर मुंडी, यह अंग्रेज यात्री था और इसने शाहजहाँ के समय की घटनाओं का वर्णन किया है। प्रमुख रूप से इसने शाहजहाँकालीन गुजरात के समय सॉरी गुजरात में पड़ा अकाल की विभीषिका के बारे में लिखा है। ट्रेविनियर। ट्रेविनियर फ्रांसीसी यात्री था और वह 1640 के लगभग शाहजहाँ के समय भारत आया। यह व्यवसाय से जौहरी था। उसने अपने यात्रा वृत्तांत में सत्रहवीं शताब्दी के आर्थिक परिवेश का अच्छा वर्णन किया है। बर्नियर। बर्नियर भी फ्रांसीसी यात्री था। उसने अपने यात्रा वृत्तांत बर्नियर्स ट्रेवल्स टू इंडिया में सत्रहवीं शताब्दी के भारत की आर्थिक व सामाजिक स्थिति का वर्णन किया है। बर्नियर व्यवसाय से डॉक्टर था। इसने दारा की पत्नी नादिरा का इलाज किया था। बर्नियर ने लिखा है कि औरंगज़ेब के समय जजिया से बचने के लिए अनेक हिंदुओं द्वारा इस्लाम ग्रहण कर लिया गया। बर्नियर शाहजहाँ के समय विदेशी व्यापार के क्षेत्र में विकास का बड़ा अच्छा वर्णन किया है, किंतु उसने भारतीय व्यापारियों को धूर्त एवं बेईमान बताया है। बर्नियर के अनुसार भारत एक ऐसा खड्डा है जिसमें निरंतर विदेशों से सोना चांदी आकर गिरता है। मनुची। मनुची इटालियन यात्री था जो सोलह में शाहजहाँ के समय भारत आया और स्थायी रूप से यहीं बस गया। 1717 में उसकी मृत्यु हो गई। मनुची द्वारा इटालियन भाषा में लिखा ग्रंथ सटोरिया डो मोगोर मुगल वंश का इतिहास के नाम से जाना जाता है। इसमें उसने सत्रहवीं शताब्दी के भारत की सामाजिक, आर्थिक व राजनीतिक स्थिति का सविस्तृत वर्णन किया है। मनुची दारा का समर्थक व औरंगज़ेब का कटु आलोचक था। तो हम देखते हैं इन विभिन्न विदेशी यात्रियों से हमें मुगल कालीन राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक एवं सांस्कृतिक स्थितियों का विस्तार से वर्णन मिलता है। धन्यवाद।